हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम अचीवमेंट पर मैं करुणा आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ MCQ based question Rajasthani लघु चित्र शैली पर। दोस्तों, ये वीडियो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो बच्चे अब फर्स्ट टर्म बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं, क्योंकि सी बी एस ई का इस बार का जो पैटर्न है, बोर्ड की परीक्षा दो बार होनी है, जिसमें फर्स्ट टर्म में MCQ बेस्ड क्वेश्चंस आपके आएंगे। तो क्वेश्चंस के क्रम को शुरू करते हुए हमारा पहला प्रश्न है, चित्रकला में राजस्थानी शैली का उद्गम किस से माना जाता है? यहाँ पर किस से अर्थ है किस शैली से माना जाता है। तो दोस्तों, हम सभी को पता है कि राजस्थानी शैली से पहले अपभ्रंश शैली जो थी वो अस्तित्व में थी और अपभ्रंश शैली से पहले पाल शैली अस्तित्व में थी। तो अपभ्रंश इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह के काल में 1605 ईस्वी में चावंड की रागमाला चित्रित करने वाले चित्रकार का क्या नाम था? तो दोस्तों, बात हो रही है यहाँ पे रागमाला की, कौन सी शैली में? मेवाड़ शैली में। और ये रागमाला कौन सी है? चावंड की रागमाला। तो दोस्तों, इसको किसने चित्रित किया? ऑप्शन है हमारे पास मीर सैयद अली। तो मीर सैयद अली एक आ, मुगल शैली के कलाकार थे। अबुल समद सिराजी, इनका संबंध भी मुगल कला से रहा है। नसीरुद्दीन, इसका आंसर होगा नसीरुद्दीन, जिन्होंने मेवाड़ में रागमाला पर चित्रण किया है। देखो यहाँ पर निहाल चंद जो है, निहाल चंद का संबंध भी हमारा राजस्थानी कला शैली की किशनगढ़ प्रांत से है, तो ये वाला ऑप्शन भी इसमें सही नहीं बैठता। दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है हमारा, पिछवाइयों का चित्रण का मुख्य विषय क्या था? पिछवाई मैं यहाँ पर थोड़ा सा दोस्तों आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी। पिछवाई नाथद्वारा में, पिछवाई का जिक्र जब आता है तो नाथद्वारा की याद आती है, क्योंकि नाथद्वारा में ही पिछवाई चित्रित होती थी। ये क्या है, मूल रूप से श्री कृष्ण जी के पीछे जो उनकी जीवन लीलाओं से संबंधित एक पर्दा टंगा रहता है जो कि कपड़े का होता है, उसको बोलते हैं। तो युद्ध प्रारंभ तो हो नहीं सकता, हाथियों की लड़ाई भी नहीं हो सकता, प्रणय लीला भी नहीं हो सकता। चौथा ऑप्शन श्री कृष्ण लीला, तो इसका आंसर रहेगा fourth option D. Next question है, नारी सौंदर्य किस शैली की विशेषता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है एक। दोस्तों, आ, सबसे सुंदर चित्र राजस्थानी शैली में अगर बने हैं या जिस शैली की वजह से राजस्थानी शैली को एक आ, आ, नाम हम लोग कह देते हैं कि बहुत ज़्यादा फेमस हुआ है, तो वो है किशनगढ़ शैली। तो सबसे सुंदर नारी चित्र किशनगढ़ शैली में बने हैं, बाकी ऑप्शंस देखने की ज़रूरत ही नहीं है।
वेरी गुड नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। ये है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी नामक चित्रित ग्रंथ किस शैली से संबंधित है? दोस्तों, ये राजस्थानी शैली का सबसे पहला ग्रंथ हम कहेंगे जो चित्रित हुआ है और राजस्थान की जो सबसे पहली या आरंभिक कला शैली जिसको बोला जाता है वो है मेवाड़ शैली। तो ये वाला चित्र किससे होगा? मेवाड़ से। अच्छा दोस्तों आ, हाँ देखिए ऑप्शन डी मेवाड़ शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान की परंपरागत लोक चित्र शैली कौन सी है? तो ए ढोला मारू नहीं है भित्ति चित्रकारी नहीं है बनी ठनी नहीं है फड़। यहाँ पर फड़ राजस्थान की परंपरागत लोक चित्र शैली। बिल्कुल सही, मैं फड़ आपको बताने से पहले आपको बता देती हूँ कि लोक चित्र शैली की बात अगर राजस्थानी में होती है तो नाथ द्वारा भी हमारा लोक चित्र शैली के ही अंतर्गत आती है, लेकिन क्योंकि नाथ द्वारा हमारे ऑप्शन में नहीं है। ठीक है? और फड़ तो है ही लोक चित्र शैली। अब फड़ क्या है? फड़ है दोस्तों जो राजस्थानी शैली में जो आ, कुछ लोकल या इस विशेष प्रांत के जो देवी देवता हैं उन पर आधारित जो ऐसे कथाएँ वगैरह लिखी होती हैं गीत उन पे लिखे होते हैं तो उनको कागज़ पर लिखा सॉरी फड़ कपड़े पर लिखा जाता है और चित्र बनाया जाता है तो उनको बोल देते हैं फड़। मतलब इनका संबंध एक तरह से लोक देवी देवताओं से होता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह लोक नाट्य जो लोक देवता, देखिए ये ऊपर फड़ की ही बात हो रही है यहाँ पे। वह लोक नाट्य जो लोक देवता के जीवन चरित्र को कपड़े पर चित्रित चित्रों के माध्यम से प्रस्तुत करता है, कहलाता है फड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निहाल चंद किस शैली का चित्रकार था? तो निहाल चंद का संबंध था किशनगढ़ शैली से। हमने ऊपर भी एक बार ज़िक्र किया था जब ऑप्शन में दिया हुआ था। इसके लिए एक एक्सप्लेनेशन इन्होंने दी हुई है। निहाल चंद्र ने नागर सामुच्चय के नाम से सेवेंटी फाइव चित्रित ग्रंथों की रचना की थी। इसको भी मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताऊँगी। निहाल चंद्र ने नागर सामुच्चय के नाम से पिछहत्तर जो ग्रंथ थे उन पर चित्र बनाया था। मतलब रचना जो की थी, मतलब लिखे नहीं थे निहाल चंद ने ग्रंथ। निहाल चंद एक चित्रकार थे जो जिनका संबंध किशनगढ़ शैली से था, वो चित्र बनाते थे। और ग्रंथ लिखे थे किसने? नागरी दास ने। नागरी दास ने पिछहत्तर ग्रंथों की रचना की थी, जिसका संकलन को हम नागर सामुच्चय बोल देते हैं। अब ये नागरी दास कौन थे? ये नागरी दास थे राजस्थानी शैली के प्रवर्तक शासक या संरक्षक शासक, जिनके समय पे किशनगढ़ शैली अपने चरम पे पहुँची, जिनका नाम था सावंत सिंह। सावंत सिंह का उपनाम ही नागरी दास है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, किसका शासनकाल मेवाड़ शैली का स्वर्णकाल माना जाता है? तो आ, मेवाड़ शैली का स्वर्णकाल माना जाता है महाराणा जगत सिंह का समय।
इसके लिए एक्सप्लेनेशन है, मेवाड़ शैली के चित्रकार साहबदीन तथा मनोहर महाराणा जगत सिंह के काल के प्रमुख चित्रकार थे। देखिए, साहबदीन और मनोहर जो कि मेवाड़ शैली के कलाकार हैं, हम सभी जानते हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा फेमस कलाकार हैं जिनकी वजह से मेवाड़ शैली का अपना एक अस्तित्व रहा है हमारे समक्ष। तो ये जो साहबदीन और मनोहर थे, ये राजा जगत सिंह के समय के चित्रकार थे। तो इस वजह से जगत सिंह को मेवाड़ शैली का चरम पीरियड का शासक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किशनगढ़ चित्रकला शैली के विषय में क्या चीज़ सत्य है? तो चित्रों की पृष्ठभूमि हरे रंग का आधिक्य है, बिल्कुल सही बात कहते हैं ये। मानव आकृतियाँ अपेक्षाकृत पतली व लंबी होती हैं, ये बात भी किशनगढ़ शैली के पक्ष में बिल्कुल सही है। विषय वस्तु मुख्यतः कृष्ण लीला है, ये भी सही है। और जब हमारी तीनों ऑप्शन सही हैं तो हम किस पर टिक करेंगे? डी पर, उपरोक्त सभी। बनी ठनी पेंटिंग बहुत ही सरल क्वेश्चन, संपूर्ण राजस्थानी शैली से अगर कोई है तो वो यही है। बनी ठनी पेंटिंग संबंधित है किससे? किशनगढ़ शैली से। दोस्तों इसकी एक्सप्लेनेशन है, बनी ठनी का चित्र वर्तमान में किशनगढ़ संग्रहालय में रखा गया है तथा इसकी एक प्रतिलिपि एल्बर्ट हॉल, जिसको हम एल्बर्ट म्यूजियम पेरिस में, एल्बर्ट म्यूजियम पेरिस में स्थित है, इस वजह से ब्रैकेट में पेरिस है, अल्बर्ट म्यूजियम में रखी हुई है। तो अगर हम बनी ठनी का चित्र देखना चाहते हैं वर्तमान में जो मूल रूप से एक्चुअल चित्र है तो उसको हम किशनगढ़ संग्रहालय में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोहर व साहबदीन द्वारा चित्रित आर्ष रामायण किस चित्रकला शैली का चित्र है? तो मनोहर और साहबदीन कौन सी शैली से थे? मुझे लगता है मेरी वीडियो देख रहे सभी लोगों को अभी पता होगा कि मनोहर व साहबदीन का संबंध किससे है? मेवाड़ शैली से। और मेवाड़ ऑप्शन में नहीं है, वेरी गुड। और क्योंकि यहाँ पे मेवाड़ ऑप्शन में नहीं है तो इसका आंसर है उदयपुर। क्यों? क्योंकि मेवाड़ शैली के जो केंद्र हैं उनमें से एक उदयपुर भी था। मेवाड़ शैली के और केंद्र कौन-कौन से हैं? देवगढ़, नाथद्वारा और उदयपुर। मनोहर व साहबदीन महाराणा जगत सिंह के काल के प्रमुख चित्रकार थे, इस चीज़ को हम ऊपर देख चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मेवाड़ शैली का सबसे प्राचीन ग्रंथ है। मेवाड़ शैली का सबसे, देखो ये चीज़ आ चुकी है हमारे पास, मैंने बताया था सबसे आरंभिक शैली मेवाड़ शैली और सबसे आरंभिक ग्रंथ श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। इसके बारे में एक्सप्लेनेशन है, श्रावक प्रतिक्रम सूत्र चूर्णी ग्रंथ मेवाड़ शैली का प्रथम उदाहरण है जो रावल तेज सिंह के काल में आहड़ में चित्रित किया गया था। दोस्तों मैं ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए यहाँ पर लेकर आई हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा भाटी अमरदास 1750 ईस्वी में नारायण दास 1700 ईस्वी। चित्रकार किस शैली से संबंधित है? देखो, अगर हमें चित्रकारों के नाम समझ नहीं आते तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर हम भाटी शब्द देख लेते हैं आगे, चित्रकारों के नाम बेशक याद ना आए, लेकिन अगर भाटी है तो उसका सीधा सीधा संबंध जोधपुर शैली से है, बाकी ऑप्शन ही नहीं देखने हमें। राव मालदेव के शासनकाल में जोधपुर के राजमहल में जो चित्र बनाए गए थे वे मार्शल टाइप के हैं। ये इसके लिए एक एक्सप्लेनेशन दे रखी है। इस चीज़ को जब हम इसको डीपली हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे तब हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किशनगढ़ शैली का समृद्ध काल किसके शासनकाल को माना जाता है? इस क्वेश्चन पे भी बात हो चुकी है। राजा सावंत सिंह की बात हो रही है यहाँ पे। किशनगढ़ शैली का समृद्ध काल सावंत सिंह, जिनका जो पूरा टाइम पीरियड है दोस्तों, ये सोलह सौ निन्यानवे से सत्रह सौ चौरानवे, मतलब ये इनके जीवन काल का समय है, जो नागरी दास से विख्यात हैं। ये चीज़ भी मैं ऊपर आपको बता चुकी हूँ। इन्हीं के काल में 1748 से चौंसठ का समय किशनगढ़ शैली का स्वर्ण युग माना जाता है। मतलब ये इनका पीरियड है 1748 से चौंसठ, जिस समय ये शासक रहे किशनगढ़ शैली में। 1973 में भारत सरकार द्वारा राजस्थानी शैली के किस चित्र पर डाक टिकट जारी किया गया? तो जो राजस्थानी शैली का सबसे फेमस चित्र है यानी कि बनी ठनी, ये इसका आंसर होगा। बनी ठनी चित्र को भारत की मोनालिसा भी कहा जाता है। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है इसी के साथ ही। और भारत की मोनालिसा, बनी ठनी को भारत की मोनालिसा कहा किसने? उनका नाम था एरिक डिक्सन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोला मारू, उजली जेठवा, मूमल दे, निहाल दे, रूपमती बाज बहादुर आदि प्रमुख चित्र किस शैली से संबंधित है? अगर हमको बाकी कुछ भी याद नहीं है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, तो हम ढोला मारू से समझ जाएंगे। ढोला मारू का संबंध है जोधपुर शैली से। और जोधपुर शैली के कुछ और जो विषय हैं यहाँ पे दिए हुए हैं वो हैं पाबूजी, हड़बूजी, जुझार जी, अमर सिंह राठौर, डूंगर जी आदि लोक देवताओं का चित्रण भी जोधपुर शैली में हुआ है। और बेटा ये जो भी आप पढ़ रहे हो ना पाबूजी, ये फड़ चित्र है क्योंकि ये लोक देवताओं पर आधारित है, यानी कि ये कपड़े पर कुंडली नुमा आकृति में बनी हुई इनकी पूरी कथा है, जीवनी है, और जिस पे कुछ आर्टिस्ट लोग ऐसे प्ले करते हैं, रोल प्ले करते हैं और गाते हैं। मेवाड़, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मेवाड़ शैली के चित्रकार साहबदीन द्वारा बनाए गए चित्र। गीत गोविंद शहाबुद्दीन ने बनाया है, बिल्कुल। रसिक प्रिया भी बनाया है, ऑप्शन सी रागमाला भी बनाया है, तो ऑप्शन डी पर जाएंगे उपयुक्त सभी। मेवाड़ शैली के चित्रकार साहबदीन व मनोहर महाराणा जगत सिंह के काल के प्रमुख चित्रकार थे।
ये चीज़ हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला में कौन सा पक्षी सर्वत्र अंकित है तथा मेवाड़, ढूंढाड़, मारवाड़ और हारोटी शैलियों के प्रकृति चित्रण के अंकन में विशिष्ट छाप रखता है? दोस्तों ये बहुत ही आ, मतलब ऐसे आ, सोचने वाली बात है। अगर हम इसके ऑप्शन ना भी देखें और अगर हम बात करें तो राजस्थानी शैली में कौन सा एक टॉपिक है जो सबसे ज़्यादा चित्रित हुआ है, तो वो है कृष्ण लीला की प्रेम कथाओं पर आधारित, श्री कृष्ण लीलाओं और राधा कृष्ण की प्रेम कथाओं पर आधारित। तो श्री कृष्ण अपने मुकुट पर लगाते हैं क्या? मोर का पंख। तो सर्वाधिक अंकित चित्र कौन सा हो सकता है राजस्थानी शैली में? मोर। मोर अपने विशिष्ट गुणों के लिए जाना जाता है, इसको भारत का राष्ट्रीय पक्षी कहते हैं। ये चीज़ आप सभी लोगों को पता होगी जहाँ तक है, मेरा मानना यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल शैली से सर्वाधिक प्रभावित चित्रकला शैली कौन सी है? तो नागौर शैली नहीं है, जयपुर शैली इसका आंसर होगा। क्यों क्यों होगा? क्योंकि जयपुर के शासकों के संबंध मुगल शासकों के साथ घनिष्ठ थे। आ, इसका एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पे दिया हुआ है। इसका प्रमुख कारण यह भी है कि मुगल शासक अकबर के समय से ही जयपुर के महाराजा मुगलों के खास रहे हैं। मुगल शैली में प्रमुख रूप से भित्ति चित्रों की ख्याति प्राप्त हुई है। तो दोस्तों राजस्थानी लघु चित्र शैली पे 20 क्वेश्चंस जो मैं आज लेकर के आई थी वो अब यहाँ पर ख़त्म होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, मेरी वीडियो को पूरा देखें। अगर कहीं पर कुछ समझ नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं उस पर काम करूँगी। और आप ये भी लिख सकते हैं कि आप नेक्स्ट कौन सा टॉपिक मतलब मुझसे जानना चाहते हैं, MCQ question जानना चाहते हैं। देखो, मैंने ये वीडियो मोस्टली ट्वेल्थ क्लास के उन स्टूडेंट्स के लिए बनाई थी जो अभी बोर्ड एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो थैंक यू मेरी वीडियो को देखने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए।